इफ़ेक्ट्स। इफ़ेक्ट्स का नाम सुन के आपको शायद लगता हो कि अब हम एडिटिंग को मास्टर करने लगे हैं शायद, और हम इस स्टेज पर हैं कि हम इस वक्त बहुत बड़े बड़े इफ़ेक्ट्स क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको शायद थोड़ा सा डिसअपॉइंट करूं कि थोड़ा सा ऐसा है नहीं, क्योंकि Premiere Pro के अंदर जो इफ़ेक्ट्स हैं आपके पास बेसिकली वो अच्छे इफ़ेक्ट्स तो बिल्कुल हैं, लेकिन आपको उनको स्टेप बाय स्टेप यूज़ करके, स्क्रैच से यूज़ करके चीज़ों को क्रिएट करना पड़ता है। इसमें कुछ इस तरह के इफ़ेक्ट्स नहीं हैं कि आप समझें कि वो वी एफ एक्स हैं, कोई बिल्ट इन चीज़ें हैं। इसमें बेसिक इफ़ेक्ट्स बिल्कुल मौजूद हैं और बड़े इफ़ेक्ट्स भी या जो आप वी एफ एक्स में देखते हैं वो इन्हीं इफ़ेक्ट्स के कम्बिनेशन से बनते हैं। तो हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, हम इन इफ़ेक्ट्स को देखते हैं और क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं इसमें, हम इनको एक्सप्लोर करते हैं। जी, इस वक्त मेरे पास टाइमलाइन पे दो क्लिप्स मौजूद हैं। एक मेरे पास इस तरह का शॉट है और दूसरा मेरे पास एक बर्ड का शॉट है। हम इसको चेक कर लेते हैं इफेक्ट कंट्रोल विंडो से कि ये बड़ी, जी ये बड़ी रेजोल्यूशन का था, तो इसको हमने फर्दर इसको एडजस्ट कर दिया। ये फोर के था हमारी टाइमलाइन इस वक्त फिफ्टी के हिसाब से, और ये मेरे पास एक एच डी का फुटेज है, इसको हम छोटा करेंगे तो ये हमें ब्लैक दिखाएगा। जिस तरह से हमने ट्रांजिशंस को एक्सप्लोर किया, इफ़ेक्ट्स के ही पैनल के अंदर हमारे पास Video Effects के नाम से भी एक फोल्डर बना हुआ है। उसी तरीके से अब जब हम इसको फर्दर एक्सप्लोर करते हैं तो हमारे पास और बिन्स बनी हुई हैं और इन बिन्स के अंदर फर्दर आपके पास बेतहाशा इफ़ेक्ट। कुछ मेजर मेजर इफ़ेक्ट्स हम इसमें देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस हमारे पास हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपको कहूँगा कि आप ख़ुद इनको एक्सप्लोर करें, बारी बारी लगा के देखें कि क्या आपके वीडियो पे, टाइमलाइन पे क्या चेंज आता है, किस तरीके से आप उसको फर्दर यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास बहुत सारे यहाँ पर बिन्स मौजूद हैं और अगर मैं इनमें से सिर्फ आपको चंद कुछ एक्सप्लोर करने के लिए, मे बी मैं अगर डिस्टॉर्ट में जाता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरे पास डिस्टॉर्ट में कुछ ऑप्शंस मौजूद हैं और मे बी मैं इसमें से एक ट्राई करता हूँ मिरर इफ़ेक्ट। तो इस क्लिप के ऊपर जब मैंने मिरर इफ़ेक्ट को लगाया, इसका तरीका ये है कि इस इफ़ेक्ट को पकड़ूंगा मैं यहाँ से और उसको क्लिप के ऊपर जाके ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा।
इसका एक तरीका और भी हो सकता है, जो कि ये है कि आपके पास टाइमलाइन पे वो क्लिप सेलेक्ट हुआ हुआ हो और जौन सा भी इफ़ेक्ट आपको लगाना है आप उसको जब डबल क्लिक करेंगे तो वो आपके पास इस क्लिप के ऊपर लग जाएगा। और इसकी कंफर्मेशन आपको किस तरह होगी कि आपके सिलेक्टेड क्लिप के ऊपर वो इफ़ेक्ट लग चुका है, तो आप अगर अपनी इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो के अंदर जाएं तो बाय डिफ़ॉल्ट जो इसकी वीडियो मोशन वगैरह और बाकी चीज़ें होती हैं उसके नीचे ही आपके पास वो इफ़ेक्ट भी ऐड हो जाएगा। जैसे कि अभी हमने मिरर इफ़ेक्ट लगाया था, ये आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पर आपके पास मिरर इफ़ेक्ट भी ऐड हो चुका है। और इस इफ़ेक्ट के थ्रू आपके पास इसकी और भी ऑप्शंस आ गई हैं, जो जो पॉसिबिलिटीज़, जो जो ऑप्शंस उस इफ़ेक्ट के अंदर हो सकती हैं। हमने मिरर इफ़ेक्ट लगाया था और मैं अगर फर्दर इसकी प्रॉपर्टीज़ को चेंज करता हूँ तो यहाँ से इसकी रिफ्लेक्शन को मैं चेंज कर रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि उसको वो मिरर कर चुका है। मेरे पास उसी इमेज का एक मिरर बन चुका है नीचे। फर्दर मैं चाहूँ तो इसको बाकी सेटिंग्स से एडजस्ट कर सकता हूँ। मैं इसकी रिफ्लेक्शन को एक्स और वाई एक्सिस पे चेंज कर सकता हूँ। और इसको देखने के लिए कि इफ़ेक्ट से पहले ये क्या था और इफ़ेक्ट के बाद क्या है। इफ़ेक्ट के बाद तो आपको ऑब्वियसली नज़र आ रहा है कि क्या इफ़ेक्ट बन चुका है इस वक्त। अगर यहाँ से मैं मिरर के एफ एक्स जो ये लिखा हुआ है इसको मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं कि इस वक्त मुझे ये विदाउट इफ़ेक्ट दिखा रहा है। और जो हमने बाद में चेंजेस की है, जो जो प्रॉपर्टीज़, जो जो वैल्यूज़ को हमने चेंज किया, जिस हिसाब से इसको हमने सेट किया, इसको मैं एफ एक्स को क्लिक करूँगा तो मेरे पास यहाँ पर वो व्यू दिखा रहा है जो इफ़ेक्ट इस वक्त बन चुका है। जैसे कि मिरर इफेक्ट था आपके पास तो ये आपके डिस्टॉर्ट के अंदर फॉल करता है और आप देख सकते हैं कि आपके पास और भी ऑप्शन मौजूद हैं। आप एक से ज़्यादा इफ़ेक्ट भी लगा सकते हैं। आप मल्टीपल इफ़ेक्ट यूज़ करके जो लुक, जो चीज़ आप अचीव करना चाहते हैं कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर इसी इफ़ेक्ट के साथ साथ मैं यहाँ पर एक और इफ़ेक्ट ऐड कर दूँ, मे बी हम यहाँ पर ट्राई करते हैं ब्लर का इफ़ेक्ट। तो अगर मैं अपने ब्लर के फोल्डर के अंदर गया और यहाँ से मैंने डायरेक्शनल ब्लर हम ट्राई करते हैं, इसके ऊपर मैंने लगाया ट्रैक करके, तो आप देख सकते हैं कि मिरर के साथ नीचे डायरेक्शनल ब्लर भी ऐड हो चुका है। और यहाँ से आप इसकी फर्दर सेटिंग्स को अगर छेड़ेंगे तो आप इसकी ब्लर की डायरेक्शन, ब्लर की लेंथ, और आप देख सकते हैं कि इस वक्त आपका जो फाइनल इमेज है वो ब्लर हो चुका है। और वो जैसे कि ये डायरेक्शनल ब्लर था तो ये इस वक्त एक डायरेक्शन के अंदर जो कि हमने यहाँ से ख़ुद डिसाइड की उसके अंदर ये ब्लर हो चुका है।
उसी तरीके से इसको हम ऑन और ऑफ़ करके देख सकते हैं क्या हमारे पास इम्प्लीमेंट आ रहा है। हमें ये इफ़ेक्ट पसंद नहीं आया जो हम चाह रहे थे, नहीं बना, तो हम चाहें तो इसको यहाँ से सिलेक्ट करके जस्ट डिलीट प्रेस करेंगे तो आपका वो पूरा इफ़ेक्ट डिलीट हो जाएगा। हम इसकी जगह कोई और इफ़ेक्ट लगा के देख देख सकते हैं कि अगर हमें मे बी डायरेक्शनल नहीं तो हमें गॉसियन ब्लर चाहिए हो, और इसको यहाँ पर लगाने के लिए हमने ड्रैग किया, इसकी सेटिंग्स में हमने इसको चेंज किया। आप देख रहे हैं कि इस वक्त ये स्टैटिक इसको ब्लर कर रहा है, इसकी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों ब्लर कर रहा है। इसमें और ऑप्शंस हैं कि इसको हम खाली हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल ब्लर कर सकते हैं। ये जो आपके पास एजेस रिपीट हो रहे हैं ब्लैक, इसको अगर चेक करेंगे तो इस वक्त वो हमें ब्लैक देना बंद कर देगा। तो आप देख सकते हैं इस वक्त आपका इमेज जो है पूरा, इस वक्त दो इफ़ेक्ट लगे हैं, एक ने इसको मिरर किया और दूसरे ने उसको ब्लर किया। इसको मैं आपको फुल स्क्रीन करके दिखाता हूँ टिल्डा की के साथ ये विंडो। अगर हम ब्लर के इफ़ेक्ट को यहाँ से ऑफ कर दें और हम सिर्फ अपने मिरर के इफ़ेक्ट को प्रीव्यू करना चाहें तो हम यहाँ से इसको फुल स्क्रीन करते हैं और आप देख सकते हैं कि आपका एक्चुअल शॉट था और आपके एक मिरर इफ़ेक्ट से यहाँ पर आपके पास कुछ इस तरह से इसकी लुक बन चुकी है। कुछ और इफ़ेक्ट को भी हम एक्सप्लोर करते हैं। इस इफ़ेक्ट ऐप के अंदर आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस मौजूद हैं। कलर करेक्शन की अलग ऑप्शन है, डिस्टॉर्ट है, जनरेट है। हम थोड़ा सा स्टाइलाइज इफ़ेक्ट्स को देखते हैं जाके हमारे पास इसमें क्या क्या ऑप्शंस हैं। अगर हम इसमें एक रेप्लिकेट इफ़ेक्ट को ट्राई करें तो आप देख सकते हैं उसने इसको रेप्लिकेट कर दिया और उसको उसने चार विंडो में कन्वर्ट कर दिया आपके पास जो इमेज था। इसको मैं यहाँ से ऑफ़ करूँ तो आपके पास इस तरह का एक स्टैटिक ये वीडियो है हमारे पास, और रेप्लिकेट इफ़ेक्ट लगाने के बाद हमारे पास इस तरह से हो गया। फर्दर इसकी सेटिंग्स हम चेंज करें, अभी ये टू काउंट पर है, हम इसको में भी एट करते हैं। आप देख सकते हैं कि इस वक्त वो बहुत ज़्यादा उसको रेप्लिकेट कर चुका है और हमारे पास कितनी ज़्यादा विंडोज़ इस वक्त बन चुकी हैं सेम क्लिप की जो इसके सिंगल एक शॉट था हमारे पास। इसको हम ऑफ़ कर सकते हैं, हम इसको डिलीट कर सकते हैं, हम सेम क्लिप पे और किसी इफ़ेक्ट को लगा के एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था कि इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप देख सकते हैं कि अभी जितनी भी चेंजेस हो रही हैं ये इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो के थ्रू हो रही हैं। हमने ट्रांजिशन लगाई, वो भी इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो के थ्रू थी। हमने इफ़ेक्ट लगाया, फर्दर उसकी चेंजेस, वो भी हमारे पास इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो के थ्रू थी। और बिल्कुल बेसिक बेसिक ऑप्शंस जिसमें हमारे पास पोजीशन, स्केल, रोटेशन शामिल है, वो भी सब इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो के थ्रू ही हो रही थी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तरीका वही सेम है, आपकी हर इफ़ेक्ट की अपनी अपनी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ हैं, अलग अलग ऑप्शंस हो सकती हैं, उनकी अलग अलग एक लुक और फील हो सकती है। तो जिस इफ़ेक्ट को भी आप लगा रहे हैं उसमें आपको फर्दर एक्सप्लोर करना है, उसको प्ले अराउंड करना है, तो आप इफ़ेक्ट कंट्रोल विंडो में जाके इसको चेंज करेंगे।
दो लगाएंगे, दूसरे को भी वहीं से करेंगे, और जितने भी इफ़ेक्ट आप लगाते जाएंगे आप उनकी सेटिंग्स वहीं से चेंज कर सकते हैं। आमतौर पे हम इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा अपनी फ़िल्मों में भी देखते हैं, हम म्यूज़िक वीडियोस में भी देखते हैं, हम कमर्शियल्स में भी देखते हैं, हर तरह की उसमें आप इफ़ेक्ट्स देखते हैं। और आप जैसे जैसे इनको एक्सप्लोर करते जाएंगे, आप इफ़ेक्ट्स को ट्राई करते जाएंगे, आप देख सकते हैं कि कोई इफ़ेक्ट, कोई एक स्पेसिफिक लुक शायद दो इफ़ेक्ट के थ्रू अचीव हो, शायद कोई तीन के थ्रू हो, और फर्दर इनके स्टेप्स हैं कि आपको कौन सा इफ़ेक्ट पहले लगाना है, कौन सा बाद में लगाना है। तो आप इसको साथ साथ प्रैक्टिस करते जाएं, नए नए इफ़ेक्ट्स लगा के देखते जाएं, और आपको कम अज़ कम आपके माइंड में ये ज़रूर हो कि किस इफ़ेक्ट से क्या फ़र्क पड़ता है, किस इफ़ेक्ट का नाम क्या है। तो आप जब जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे आपको फर्दर क्लियर होता जाएगा। आगे और लेक्चर में हम इफ़ेक्ट्स को एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन दूसरे तरीके से।